नमस्कार उत्राखंड समाचार वाप का स्वागत है मैं देवेंद्र प्रसाथ सबसे पहली मुख्य समचार मुख्यमंत्री तिर्वेन सिंग रावत ने चंपावर जिले को दी करोनों की विकास योचनाओं की सौगात कहा प्रदेश के आईश्मान का धारधूं को इलाज के लिए सरकारी अस्पताल से रफट कराने समधी बाद्यता अधर दी गई है केंद्री अकामन मंत्री रवीशंकर प्रसाथ ने तहरादोन में किया आईकर अपेलिया धिकरन की सरकेट बेंच काउट घाठन उतराखन शेथ के आईकर राताओं अधर रखताओं और सीए को अब नहीं लगाने पड़ेगी इल्डी की दौट जबीश में बोड़ परिक्षाओं की सरी तयांगिया पूरी परिक्षा संबद्धी तराव कम करने के लिए शिक्षा मंत्री अरुन पांड़े ने किया चातर चातराओं से संभवाज भूली निजी स्कूलों में फीस नियंत्रन को हर हाल में लाया जाएगा एक्ट और आज मनाया जा रहा है राश्टी अविज्यांदिवस कोली बच्चों और आम लोगों के लिए कोले गए विभिन वैज्ञानिक और तक्नीकी संस्तानों के संग्राले पिहली के बाश्चाही थौल में समिनार का हुआ आईजन्द अब हबरें विस्तार से मुख्यमंत्री त्रिवें सिंग रावत ने आज चंपावत जिले में करोणों रूप्य की लागत की विभिन विकास योजनाओं का लुकारपन वस्तिला नियास किया गुरल चौल मैदान में आईजित तीन दिवसी चंपावत महुत्सों में शामिल होने आये मुख्यमंत्री ने इस मौके पर कहा कि सरकार की कोशिश 2022 तक सभी गाउं को सड़क से जोड़ने की है उन्होंने कहा कि चंपावत जिले में बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ अभियान में बहतर काम हुआ है मुख्यमंत्री ने इसके लिए जिले को 10 हजार रुपे की पुरुसकार राशी देने की भी घोशना की मुख्यमंत्री ने घोशना की कि अब आईशमान कार्ड होने पर मरीच को कहीं भी इलाज के लिए अब सरकारी इस्पताल से रेफर कराई जाने की आवशकता नहीं होगी पहले ये बाध्यता थी जिसे अब खत्म कर दिया गया है शिरावत ने चंपावत में पारकिंग निर्मार, शामल, ताल, जील की विकास और पर्यटन सरकिट विस्तार की घोशना भी की इससे पहले उन्होंने गोलजियो मंदिर में पुजार चना की और बाद में कश्मीर के पुलवावा में आतंकी हबले में शहीद होए राहुल रैस्वाल के घर जाकर परीजनों से फेट की उन्होंने सरकार की ओर से हर संभव साहेता उपलब्ध कराने का आश्वाशन भी दिया अगामी वित्तवर्शनुस का प्रारम हो जाएगा लेकिन सिमान सेत्रों में जो प्रधान मंत्री जी की भारत माला प्रियोजना है उसके अंतरगत 9000 करोड उपे से सड़कें बनाने का काम किया जा रहा है बाकि जो गए फंडिंग के लिए ये बीएडिपी की योजना हैं हमारे राज्य में लागो होती हैं के लिए हमने भी व्योस्ता किया राजानी देहरादोन में आईकर अपिली अधिकरन यानि आई टी एटी की सर्किट बेंच की स्तापना की गई है केंद्री और कानून संचारयम सुषना प्रध्योगी की मंत्री रविशंकर प्रसाथ ने केंद्री और जलशक्ती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत और मुक्या मंत्री त्रिविन सिंग रावत की मौजूदगी में इसका उधगाटन किया उत्गाटन समारों में उत्राखन पोस्टल सरकिल के विशेश एल्बम का भी लुकारपन किया गया इस आउसर पर केंद्री अमंत्री रविशनकर प्रसात ने कहा कि देश की 130 करोड की आबादी में मात्र 9 करोड लोग ही टेक्स देते हैं इनमें भी एक करोड की आई दिखाने वाले महज 2 हजार प्रोफेशनल है जबकि पिछले 4 साल में 2 करोड लोग विदेश कए धाई करोड लोगों ने नई गाड़ी खरी दी 10 लाग से उपर अपनी आई दिखाने वाले मात्र 50 हजार है ये इस्तिती सोच निया है हमें इमानदारी से टेक्स देने की सोच बढ़ानी होगी उन्होंने नागरिकता कानून की संबंध में कहा कि ये नागरिकता देने वाला है किसी की नागरिकता चीनने वाला नहीं हाल ही में जजों के इस थानां तरण संबंधी मामली में कानून मंत्री ने मीडिया के सवालों के जबाब में कहा कि इस संबंध में पूरी तरह प्रकडिया का पालन किया गया है कॉलेग्जियम जिसकी अध्यक्ष्टा Chief Justice of India करते हैं उसके लाइट में एक करवाई हुई है एक नहीं दो-दो जजजेज और भी ट्रांसपर होई है और इसकी प्रक्रिया होती है इस संबंधित जजजोस का कंसेंट भी आए है तो कंसेंट के बाद करवाई हुई हुई ITAT के अजग Justice PP भट ने कहा कि अधिकरण देश की पुरानी संस्ताओं में से है और अब तक इसकी 29 सरकिट बेंच है उत्राखंड में 30 सरकिट बेंच खोली गई है वहीं ITAT के उपाध्यक्ष GS पन्नू का कहना है कि सरकिट बेंच की स्तापना से उत्राखंड शेत्र के आईकरदाताओं के साथ ही अधिबकताओं और CA को सहुलियत होगी प्री इंडिपेंडन्स एरा में 1941 में इस्टाबलिश हुए थी और इसके अभी पूरे देश में 29 जगा पे अलग-अलग हमारी बेंच इसकारिय रहत है आज देवगुमी उत्राखंड में भी हमने देरादुन में हमारी ये तीसमी बेंच लगवाई है वो जो हैसल थी दिल्ली आने जाने की वहाँ अपिल पाइल करने की उसमें से उनको मुक्ति दिलवा के हमने यहां जस्टिस एडोस्टेप के नाथे ये बेंच उप्लब करवाई है Himmong Peng पहले वह दिल्ली बेंच एक दिल्ली वेंचेस के सामने जाता था जो यूरिज़िक्शन इन एरियास की दिल्ली बेंचेस में जाता था उत्रखन बोड की परिक्षाओं को शांतिपून धंग से संपन्न कराने के लिए व्यापक तयानिया के गई हैं चात्र चात्राइं तनाव मुक्त होकर परिक्षाएं दे सके इसके इसके लिए शिक्षामंत्री अर्विंद पांडे ने पहल की है उन्होंने तहरादून के नवर्दय विद्याले से वर्चुल क्लास के जरिये प्रदेश भर के चात्र चात्राओं से समबात किया और उन्हें शुप कामनाएं दी शिक्षामंत्री ने दूरदर्शन समाचार से बाचीज में बताया कि प्रदेश में शांतिपूर्ण और सुचारू धंग से परिक्षाओं को संपन्य कराने के लिए कदम उठाए गए हैं उन्होंने चात्रों को परिक्षा के लिए शुप कामनाएं दी पहले से बाउस्तित हैं और कोई कहीं से पहिंता कोई लापरभाही की उमीद नहीं हैं उत्रा खंड बोड के एक्जाब होने वाले हैं और इसमें अभी मैंने वर्च्वल कलास का जो हमारे सेंट्रलाइज स्टूडियो है इसके मादधें से मैंने बच्चों को संबुदित किया और मुझे लगा कि हैं बिलाले सिक्षा के बच्चे हैं फरिकारी स्कूलों के बच्चे हैं अब हाव पहले हैं इनको मुटिवेश के साथ आप एक्जाम देजिए अग्योग बंबे के लिए जो आपके अंदर बिशेष्टाएं हैं उसी बिशेष्टाओं को प्राथमिक्ता दो किसी दूफरे से कंपटिशन मत वरो दूफरे से कंपटिशन में बच्ति अपना स्वभाव अपनी काविलियत यह कहीं में कही समाथ करे बैठता है वहीं दूसरी और शिक्षामंतरी अर्विन पांडे ने ये भी स्पष्ट किया कि प्रदेश में निजी स्कूलों की बेताहाशा फीस को नियंतरित करने के लिए फीस एक्ट नाना उनकी प्राथमिक्ता है उन्होंने कहा कि इसमें विलम जरूर हुआ है लेकिन फीस एक्ट हर हाल में लागू किया जाएगा का खंड का लागू करने में प्राथमिक्ता है और हम इसको लागू करेंगे मुख्यमंतरीत रिवेन सिंग रावत ने आज देहरादोन इस्तित आईटी पार्क में उतराखन राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरन भवन का भूमी पूजन वशिला नियास किया शिरावत ने कहा कि आपदा प्रबंधन प्राधिकरन भवन के निर्मान के लिए आधुनिक्तम तक्निक का इस्तेमाल किया जाएगा आपदा प्रबंधन प्राधिकरन के भवन को ग्रीन बिल्डिंग कॉंसेप्ट पर बनाया जाएगा ये देश का इस तरह का आपदा प्रबंधन के लिए दूसरा भवन होगा इस भवन में 6 फ्लोर बनाई जाएंगे जिनमें प्रशिक्चन हॉल, कॉन्फरेंस हॉल, स्टेट अपरेशन इमर्जेंसी सेंटर शामिल होगे 11,715 वर्गमीटर में ये भवन जनवरी 2022 तक बन कर तयार हो जाएगा एक भारत, शेश्ट भारत, अभ्यान के तहट आज हम आपको लिए चलते हैं करनाटक राज्यमेस्तित, खुबसूरत जल अप्रपाद, जोग, फॉल्स हर साल बड़ी संक्या में पर्याटकों को आकरशित करने वाले इस फॉल्स के बारे में पेश है एक रिपोर्ट करनाटक के बेहद आकरशक पर्याटक स्थलों में शामिल है जोग फॉल्स शिवमोगस दिले के सागर तालुक में जोग गाउं के नजदिक इस्थित जोग फॉल्स खास्तोर से मानसून सीजन में पर्याटकों से खचाख रहता है उस वक्त इसमें भरपूर पानी के साथ ही चट्टानों से गिरते इसके पानी की गर्जना बहुत दूर तक सुनाई देती है करीब 830 फिट की उचाई से गिरती शर्वती नदी से निर्मित जोग फॉल्स में पानी उर्धवा कार रेखाओं में गिरता है जिने उनके गिरने की गती और तौर तरीकों के कारण राजा, रानी, रोरर और रॉकेट नाम दिया गया है करनाटक परेटन विभाग ने इस स्थान को परेटकों के अनुकूल बनाने के लिए कई कदम उठाए है बैकड्रॉप में गिरते पानी के साथ व्यूपॉइंट स्पॉर्ट और सेलफे स्पॉर्ट बनाए गए है परेटकों का कहना है कि वे जोग फॉल्स के प्राकर्दिक सौंदरे से अभिभूत है ज़डने बहुत सुंदर है हालाकि जिस तरह से साल दर साल जोग फॉल्स आने वाले परेटकों के संख्या बढ़ रही है उसे देखते हुए यहां अभी और जगहा और बुनियादी सुविधाये जुटाए जाने की आवशक्ता है वहीं दूसरी और स्थान्य पुलिस अधिकारी कहते हैं कि पिछले दस वर्षों के भीतर जोग फॉल्स देखने आने वाले परेटकों के संख्या में काफी तेजी से व्रद्धी हुई है इसे देखते हुए हमने यहां पर्याक सुरक्षा विवस्था सुरिश्चित की है हमारी कोशिश है कि सुरक्षा इंतजाम इतने पुखता रहें कि कभी भी कोई अप्रिय घटना या तुर्गटना ना हो आज राश्टी विज्ञान दिवस है इस आउसर पर प्रदेश भर में विविन विज्ञान यों तक्निकी संस्तानों के संग्रहालईयों को स्कूली बच्चों और आम लोगों के लिए खोला गया है विज्ञान दिवस के मौके पर टिहरी के बादशाही थौल इस्तित हेमवती नंदन बहुगणांगरवाल केंद्री अविश्व विध्यालई के स्वामी रामतीर्थ परिसर में दो दिवसी सेमिनार आयुजित किया गया विज्ञान और तक्निकी बेहतर भाउशके लिए विशाई पर आयुजित सेमिनार के समापन अवसर पर बाशाही थौल परिसर के निदेशक प्रोफेसर आरसी रमाला ने कहा कि बिना विज्ञान के तक्निकी विक्सेत नहीं हो सकती हम सोच रहे हैं कि इनको हम जो है कठा करें एक गुरूप बनाएं और यह कार एक्टिविटी जो करते रहे हैं आज 28 अज विज्ञान दिवस के रूप में बनाए जा रहा है और आज के दिन ही रामन ने जो सीवी रामन है उन्होंने अपने सिधान का दिया था रामन फिनोम मैं इस्तमाल हो रहा है, जैसे कि मेडिकल साइंस में, फोरैंसिक साइंस में और ख्रीक्स और हो रहा है, नैज रामन फिना मेंन ने का बहुत कुछ है है वही चात्र चात्रां का कहना है कि उन्हें इसे तरह के आयूजंसे काफी कुछ सीखने को मिलता है हम लोगों नहाँ पे साइनस दे में बहुत कुछ सिखा है। यह अपे बहुत सारी चीजह स elections related… रसाैन एन की जान एक वघ्जान से लीरेथेड और जय पी जान से लीरेथेट जाय। सा बहुत सारी चीजैं स्टूडेंट्स ने रखी है। I am very excited, मैं बहुत excited हूँ कि मतलब यहाँ पर Science Day और मुझे बहुत को सीखने को मिला, because यहाँ पर बहुत सारे Scientist वो गयारा से interaction हुआ हमारा, हमारा चीफ के मिश्टर दुर्गेश पंच जीशे interaction हुआ, काफी अच्छा लगा, मैं हम बहुत को सीखने को मिला. हायाईची डुर्की और राष्टी अजल विज्ञान सस्तान की ओर से आयुजित तीन दिवसी और वाटर कॉनक्लेव में देश विदेश से आये, विशेशग्यों ने जल प्रबंधन और नमामी गंगी मिशन पर अपने शोध पत्र प्रस्तुत किये. कॉनक्लेव के तीसरे और अमतिम दिन नमामी गंगी पर योजना के महानिदेशक राजीव रंजन मिश्रा ने कहा कि वाटर कॉनक्लेव में नमामी गंगी पर चर्चा के दोरान कई महत्ववों सुझाव आये हैं. साथी भावश्य में नमामी गंगी को लेकर विशेशग्यों से चर्चा करदे पर भी सहमती बनी है वर्टर कॉन क्लेव में गंगा नदी की सनरक्षन और चल स्रोतों को सनरक्षित करने पर जोर दिया गया मुझे वरी खुसी है कि जो देश बिदेश के जो एक्सपर्ट साय है उन्होंने गंगा के सर्रक्षन के लिए जो हमारी प्रक्रिया है नमामी गंगी कारक्रम है उसको सराहा और साथ साथ बडे महतुपुर्न सुझाओ दिये और कही फॉरे निवर्शर्टी के जो एक्सपर्ट साय है उन्होंने अपने कार्ड दिये और वे गंगा पे रिसर्च कर रहे हैं और वे अपने रिसर्च की फाइंडिंग से भी अवक्गत कराया और साथ ही साथ भविस्थ में भी हम लोगग साथ मिलके कई चीजों पे रिस तरज पे या उनके फाइंडिंग समय फायदा होगा, इसके वारे में भी चर्चा की गई और इसके वारे में भी एक सहमती बनी है.